नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे, इसके लिए काफ़ी सवाल आए थे कि जब भी हम पूजा पाठ करते हैं तो किस प्रकार से हमें पता लगे कि हमारी पूजा पाठ जो है सफल हुई है या परमात्मा को हमारी पूजा पाठ जो है पसंद आई है या नहीं। इसके अलावा काफ़ी सवाल जो आज हम दो जो सब्जेक्ट्स हैं वो कवर करेंगे कि पूजा के समय कई लोगों को रोना, उबासी या कई प्रकार के ऐसे विचार आते हैं जो कि हमें पूजा के समय नहीं आने चाहिए। तो ऐसा क्यों होता है? सबसे पहले बात कर लेते हैं हमारी पूजा के समय हम जब हम पूजा पाठ करते हैं तो भगवान हमारी पूजा पाठ स्वीकार करते हैं या नहीं, या कैसे हमें पता लगे कि हमने जो पूजा करी है वो सफल हुई है या नहीं। तो इसके लिए काफ़ी धार्मिक किताबों में या पुरानी पुस्तकों में आपको इसके विचार मंथन जो है प्राप्त हो सकते हैं। सबसे पहले तो सच्चे दिल से जब भी कोई पूजा पाठ की जाती है तो वो सफल ज़रूर होती है, चाहे हम कहीं भी करें। आप किसी भी धर्म से अ, अ, नाता रखते हो, जब भी आप पूजा पाठ करते होंगे तो आपने देखा होगा कि आपके शरीर के आसपास का जो ऑरा होता है वो शुद्ध होने लगता है। आप में खुद में भी बहुत पॉजिटिव विचार आने लगते हैं तथा कई प्रकार के खुशी का अनुभव आप जो है अपने आप ही करने लगते हैं। इसके अलावा सबसे सरल विधि जो धार्मिक पुस्तकों में बताई गई है या हमारे प्राचीन ग्रंथों में जिसका उल्लेख किया गया है वो है जब भी आप कोई जोत जो है जलाते हैं, जैसे आपने कोई दीपक जलाया है या आपने घी का दिया जलाया है, तेल का दिया जलाया है, जब आप उसे जलाएंगे तो वो नॉर्मल जो जोत होती है वो जलेगी, परंतु जैसे जैसे आप पूजा पाठ या मंत्रों का उच्चारण करने लगते हैं, आप बहुत दिल से कोई प्रार्थना करते हैं या कोई अपनी मनोकामना भगवान के सामने कहते हैं, तो आप देखेंगे कि वो जो जोत है वो अपने आप ही बहुत ही सुंदर रूप से जलने लगेगी, यानी उसकी ऊंचाई जो है अपने आप बढ़ जाएगी। कई लोगों ने दावा किया है कि जब वो, क्योंकि ऐसे बहुत से धार्मिक व्यक्ति हैं जो कि जिनकी जो थर्ड आई ओपन रहती है या जिन्हें पहले से ही भविष्य विचार आ जाते हैं, उनके साथ ऐसा अनुभव हुआ है कि जब जोत उनकी जलती है तो वो ओम का स्वरूप या कोई भी ऐसी आकृति का स्वरूप ले लेती है जिसे भी वो मानते हैं या जिस भी भगवान को वो पूजते हैं। तो ऐसा बहुत से लोगों के साथ होता देखा गया है। सबसे पहला कारण तो यही होता है। रोना दो वजहों से आता है। हमारे शरीर के अंदर की जितनी भी नेगेटिव एनर्जी होती है, जब हम पूजा पाठ करते हैं तो वो नेगेटिव एनर्जी या जो उसके आसपास की जितना भी ऑरा होता है वो हमें पूजा पाठ करने नहीं देता है। तो एक बार तो जो रोना आता है वो इस वजह से भी आता है क्योंकि हमारे शरीर की जब हम पूजा करते हैं तो क्लीनिंग होने लगती है एक तरीके से, उसके आसपास के जितना भी ऑरा होता है वो क्लीन होने लगता है। दूसरी वजह ये होती है कि जब हम परमात्मा को बहुत ज़्यादा दिल से याद करते हैं, आपने कई बार देखा होगा जब आप कोई प्रिय व्यक्ति से बिछड़ते हैं या वो आपसे अचानक दूर चला जाता है या आपको बहुत याद आती है तो रोना अपने आप आने लगता है। आप बहुत कंट्रोल भी करेंगे उस चीज़ को, परंतु वो चाहकर भी कंट्रोल नहीं होती है। कई बार जो रोना होता है वो इस वजह से भी आता है, परंतु जो पहला मैंने आपको जब जो बताया है कि रोना कई बार इस वजह से आता है कि हमारे शरीर में जो बहुत नेगेटिव एनर्जी रहती है या बहुत ज़्यादा एक तरीके की बहुत फालतू बातें हो चुकी होती हैं या बहुत ज़्यादा गंदगी हो चुकी होती है हमारे शरीर में, उस वजह से भी जो है हमार, हमारी जो आँखें हैं वो नम हो जाती हैं। तो वो कैसे पता लगेगा? इसका मेन जो कारण होता है, जब हमारा ध्यान भगवान की ओर नहीं लगता, हमें बोझ लगने लगता है पूजा पाठ, हम कोई धार्मिक किताब पढ़ने के मूड में नहीं होती हैं, हम कोई भजन नहीं सुनना चाहते हैं, हम कोई आरती नहीं गाना चाहते हैं, हम भगवान की पूजा पाठ करने बैठते हैं परंतु हमारे शरीर में एकदम से भार आ जाता है, हमें ऐसा लगता है हमारे पैर बहुत दुख रहे हैं, हमारा सिर बहुत भारी हो गया है। उस समय पर आपको समझ लेना चाहिए कि नेगेटिव एनर्जी जो है आपके साथ में है। इसके लिए आपको क्या करना है, जब आप पूजा पाठ बिल्कुल ना कर सके, बहुत इम्पॉसिबल हो जाता है कई लोगों के लिए उस समय पर पूजा पाठ करना या उस रूम में जाना या भगवान के सामने दस मिनट भी वो बहुत मुश्किल से निकाल पाते हैं। तो ऐसे समय पर आपको जो है सुनने का सहारा लेना चाहिए। सुनने का कैसे? वो ध्वनि का सहारा आप ले सकते हैं। आप अपने घर में कोई भी सीडी चला सकते हैं, आप टीवी पर जो है अच्छे अच्छे भजन आते हैं या धार्मिक जो प्रवचन आते हैं उन्हें सुनना चाहिए आपको, या आप जिस भी धर्म से बिलोंग करते हैं उनकी कोई भी ऐसी अमृतवाणी जो कि सुनकर आपके दिल को बहुत शांति मिले, उसे धीरे धीरे सुनना चालू कीजिए। तो उससे क्या होगा, ध्वनि के माध्यम से भी आपके शरीर की जो है क्लीनिंग होने लगती है तथा आपकी आत्मा की शुद्धि होने लगती है। अब जब अगरबत्ती का निकलता हुआ धुआँ परमात्मा की तरफ जाने लगता है, तब आपको विशेष तौर पर ये संकेत होता है कि हमारी पूजा पाठ जो है भगवान ने स्वीकारी है। आपने कई बार देखा होगा जब आपके घर में बहुत सफाई होती है या बहुत दिल से पूजा पाठ करते हैं, स्पेशली हम दिवाली के समय पर, धनतेरस के समय पर, या बहुत जब नवरात्र के समय होते हैं या ऐसे बहुत अच्छे अच्छे समय आते हैं हमारे जीवन में, तो उन त्योहारों के टाइम पे स्पेशली आपके घर में से भी एक बहुत मोहक खुशबू आती है। वो इस कारण आती है, जब भी जिस घर में पूजा पाठ नियमित रूप से होता है, भगवान का नाम लिया जाता है, वहाँ सच्चे दिल से भगवान को पुकारा जाता है, तो जो विशेष अवसर होते हैं उस समय पर उनकी आने की आहट जो होती है हमारे घर पे साफ तौर पर दिखाई देती है तथा वो जो घर है हमारा महकने लगता है। इसके अलावा मेरे भाइयों और बहनों, सबसे ज़्यादा जो पूछा गया सवाल था कि जो हम हम पूजा पाठ पे बैठते हैं या हम पूजा पाठ करने लगते हैं तो हमारे मन में बहुत से ऐसे विचार आते हैं जो कि नहीं आने चाहिए, या इन विचारों को जो है हम गलत भी कह सकते हैं कि गलत विचार जो है हमारे उस समय पर नहीं आने चाहिए। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है कि हमारे शरीर में जो है बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी आ चुकी होती है। हमारे शरीर के आसपास कुछ ऐसी एनर्जीज होती हैं जो कि हमें पूजा पाठ करने नहीं देना चाहती हैं या वो नहीं चाहती हैं कि जो हमारी आत्मा की शुद्धि हो वो हो। क्योंकि जब भी हम पूजा पाठ करते हैं तो उसका सबसे पहला इफेक्ट जो होता है हमारी आत्मा पर पड़ता है, हमारी आत्मा शुद्ध होती है, हमारे विचार शुद्ध होते हैं तथा हमारे जीवन के विघ्न जो हैं सभी प्रकार से रुकावटें हटने लगती हैं। जब आपके आसपास कोई ऐसी चीज़ होगी या ऐसी नेगेटिव एनर्जी होगी तो वो आपको पूजा पाठ नहीं करने देगी तथा जब भी आप पूजा पाठ करने बैठेंगे आपके मन में सबसे पहले जो है गंदे विचार आने लगेंगे, अश्लील विचार आने लगेंगे, बहुत सी नेगेटिव बातें आने लगेंगी, पुरानी कोई बहुत पुरानी ऐसी कोई बात आ जाएगी जिससे आपका मन विचलित हो जाएगा। आप उस बात के बारे में सोच भी नहीं रहे हैं, परंतु जैसे ही आप पूजा में बैठते पता नहीं वो सालों पुरानी कोई बात, कोई अपमान या ऐसी कोई बात आपके सामने आ जाएगी और या ऐसा कोई व्यक्ति आपके विचारों में आने लग जाएगा जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा और पूजा के समय पर आपका पूरा ध्यान जो उस व्यक्ति की तरफ चला जाएगा। ऐसा अगर आपके साथ होता है तो सबसे पहले जो है आपको आपके घर की शुद्धि करनी होगी। उसके लिए किसी भी प्रकार की पूजा पाठ की ज़रूरत नहीं है। देसी कपूर में दो लौंग डालकर जो है आप डेली अपने घर में घुमाइए, या आप अगर लोबान का धुआं देते हैं तो वो भी बहुत अच्छा रहता है, परंतु लोबान का धुआं जो है कई बार अच्छा नहीं माना जाता है, यानी कि वो कई बार जो है सकारात्मक प्रभाव नहीं देता है। तो आप जो है देसी कपूर सबसे सटीक उपाय है। दिन में आपको ये जो है एक बार कार्य ज़रूर करना है, किसी भी समय पर करिए। घर की शुद्धि आप सुबह शाम दोपहर किसी भी टाइम पर कर सकते हैं। घर की शुद्धि जैसे ही होगी आपके मन के विचारों की शुद्धि होने लगेगी, आपके आसपास की नेगेटिव एनर्जी बाहर जाने लगेगी। पूजा पाठ पर जब भी बैठे हमेशा धुले हुए कपड़े पहनकर ही आपको बैठना है, मोजे कभी भी पहनकर पूजा पाठ में नहीं बैठना है। आप इस बात का ध्यान रखें, पूर्ण रूप से शुद्धता लेकर अगर आप पूजा पाठ पर बैठे हैं तो आसपास की जितनी भी नेगेटिव एनर्जी होगी वो आपसे दूर चली जाएगी तथा आपको जो है शुभ विचार देने लगेगी, शुद्धता देने लगेगी। आपको क्या करना है, अपने घर की शुद्धि करें। अगर ये विचार बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तब आप अपनी नज़र उतारिए। नज़र उतारने का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि किसी ने आपको नज़र लगाई है। जब भी आप नज़र उतारते हैं एंटी क्लॉकवाइज लौंग से उतार सकते हैं आप, आप राई से उतार सकते हैं, आप नमक से नज़र उतार सकते हैं। नज़र उतारने के अपने अपने जैसे लाल मिर्च से नज़र उतार सकते हैं। नज़र उतारने से ये होता है कि आप अपने शरीर के आसपास की जितनी भी नेगेटिव एनर्जी को है बाहर फेंक रहे हैं, यानी हटा रहे हैं। तो जब आप नज़र उतारते हैं किसी भी चीज़ से तो भी आपके शरीर की शुद्धि होने लगती है। तो अगर जब भी आपके मन में विचार आते हैं, कोई ऐसे विचार जो कि नहीं आने चाहिए, पूजा पाठ में मन नहीं लगता है, या कहीं ना कहीं आपको जो है रोना आता है, गलत तरीके से रोना आता है, तब इस समय पर आपको सबसे पहले अपने शरीर की शुद्धि, नज़र उतार कर दूसरे अपने घर की शुद्धि करनी चाहिए। उसके बाद आप जो है देखेंगे कि पूजा पाठ में आपका पूर्ण रूप से मन लगने लगेगा, परमात्मा की ओर से आपको संकेत मिलने लगेंगे तथा कहीं ना कहीं ये जो है आपके घर में मार्ग खोलने लगेगा धन के, संपत्ति के, तथा बहुत सी ऐसी चीज़ें जो कि आपके साथ शुद्ध होनी चाहिए परंतु नहीं होती थी वो भी अब होने लगेंगी।
तो पूजा पाठ का जो मकसद होता है वो यही होता है कि जो मानव है वो एक प्रकार से अपने आसपास ऐसी एनर्जीज को रखे कि जो कि उसके जीवन में उसका बचाव करे, उसे समय समय पर सही मार्गदर्शन कराए, साथ ही साथ उसके जीवन में उसे जो है प्रगति तथा उन्नति दे। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ जितने भी सवाल आपने पूछे थे आपको जो जवाब है वो मिल चुके होंगे। साथ ही साथ मैं यहाँ पर ये भी बताना चाहूँगी कि अगर आप पूजा पाठ करते हैं और फूलों का प्रयोग करते हैं, अगर फूल भी अपने आप आपकी तरफ गिरता है तो इसका अर्थ भी बहुत शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि आपके जीवन में कोई बहुत अच्छा समय आने वाला है जो कि आपको बहुत कुछ खुशियाँ देकर जाएगा। तो इसी आशा के साथ कि हम फिर मिलेंगे। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।